आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी और चटपटी रेसिपी, ये onion bonda, और उसके साथ बनाएंगे रेड चिली की chutney जो बहुत ही टेस्टी है और इसे आप किसी भी समय बना सकते हैं, चाय के साथ या शाम के नाश्ते के साथ बहुत ही बढ़िया लगता है ये खाने में। ये देखिए, आपको मैं इसका अंदर से टेक्सचर दिखा रही हूँ किस तरह से ये फ्राई हुआ है। बहुत ही क्रिस्पी है बाहर से और अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। आप प्याज देख सकते हैं इसमें कितना अच्छे तरीके से प्याज जो है वो भरा हुआ है। तो चलिए यहाँ पे देखिए मैंने इसको chutney के साथ सर्व किया है, जो मैंने बताया आपको chutney बहुत ही तीखी और चटपटी है। अगर आप तीखे खाने के शौकीन हैं तो ये चटपटी आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा, आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ।
यहाँ मैंने तीन प्याज लिया है जिसको मैंने स्लाइसेस में कट किया है और इस तरीके से हमें इसको स्लाइसेस में से अलग कर लेना है, इस तरीके से हाथ से मसल मसल के। तो यहाँ सारे प्याज को हम अलग कर लेते हैं और ये अलग हो चुका है। अब इसमें मैं यहाँ डाल रही हूँ ये दो हरी मिर्च है बारीक कटी हुई, मिर्ची आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ चम्मच यहाँ पे डाल रही हूँ मैं अदरक लहसुन का पेस्ट और इसी के साथ यहाँ पे डाल रही हूँ मैं हरा धनिया। अब यहाँ पे डालेंगे हाफ कप मैंने लिया है यहाँ पे चावल का आटा ताकि ये क्रिस्पी बने बहुत ज़्यादा। और यहाँ पे डालेंगे अब हाफ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, वन एक चौथाई चम्मच यहाँ पे डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और यहाँ डालेंगे एक हाफ चम्मच अजवाइन, हाफ चम्मच यहाँ पे डालेंगे हम जीरा, तो यहाँ मैंने हाफ चम्मच डाल दिया और हाफ कप यहाँ पे बेसन हम डालेंगे। तो पहले यहाँ पे इसको हम अच्छे से मसल लेते हैं और अगर ज़रूरत पड़ेगी तो बेसन हम फिर और यूज़ करेंगे। तो चलिए इसको यहाँ पे अच्छे से मसलना शुरू करते हैं। ये देखिए अच्छे से मिक्स करना है। अब ये देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से मसल लिया है, लेकिन बेसन कम लग रहा है। अभी हम थोड़ा बेसन और डालेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मसलेंगे। हमें इसको डो की फॉर्म में लाना है, तो पहले थोड़ा सा पानी डाल के मैं अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अगर ये मिक्स हो जाएगा तो हम इसमें और बेसन मिक्स नहीं करेंगे, लेकिन मेरे को कम लग रहा है बेसन तो इसमें मैं हाफ कप बेसन और डाल रही हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल के इसका हम एक डो तैयार करेंगे ताकि बोंडा जो है वो गोल गोल बन के तैयार हो। तो इसी तरीके से आपको कंसिस्टेंसी को मैनेज करना है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया और ये डो की फॉर्म में आ गया है। थोड़ी देर के लिए मैं इसको साइड में रखती हूँ, ये तैयार हो गया है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ छः से सात में ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च ले रही हूँ सूखी हुई, ये तीखी नहीं होती है, इससे रंग बहुत अच्छा आता है। अब इसमें गर्म पानी मिला के इसको मैं छोड़ दूँगी ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। इसको हम अलग रख देते हैं साइड में।
अब यहाँ पे मैंने मीडियम हॉट पे तेल को गरम कर लिया है और बॉन्डे को मैंने इस तरीके से गोल गोल करके बना लिया है। आप चपटा करके भी बना सकते हैं। और इसे हमें अब फ्राई करना है। मीडियम हीट पे ही फ्राई करेंगे, हाई हीट पे नहीं करेंगे। तो यहाँ देखिए सारा bonda मैंने डाल दिया है इसमें और इसको डालने के बाद आप थोड़ी देर बाद चलाएंगे, नहीं तो ये टूट जाएंगे। तो बस अब इसको अच्छा सा एक कलर आने तक हमें मिक्स कर लेना है, अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से इसको फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। चलिए इसको टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं। दिखाती हूँ मैं कितने बढ़िया से फ्राई हुआ है, कहीं से भी टूटा नहीं है ये। अगर आपका बेसन गीला हो जाता है या कुछ भी हो जाता है तो आप उसमें बेसन और डाल सकते हैं या चावल का आटा भी उसमें आप बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए bonda बनके तैयार है प्याज का। तो यहाँ पे मैं इसको टिश्यू पेपर पे निकाल लेती हूँ और इसी तरीके से यहाँ मैंने देखिए सारे जो हैं वो निकाल लिए हैं। ये देखिए आपको दिखा रही हूँ मैं, ये देखिए सारे निकाल लिए हैं। Onion bonda बनके तैयार है। चलिए chutney को तैयार करते हैं। मिर्ची यहाँ पे मैंने पानी में, गर्म पानी में भिगो दी थी और यहाँ पे इसको 10 मिनट कम आ, हो चुके हैं। तो इसको हम मिक्सर जार में निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया ये chutney बनके तैयार होती है और आप इसको कई महीने तक स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए मैंने इसको जार में डाल दिया। अब यहाँ पे एक टमाटर मैं डाल रही हूँ, एकदम लाल टमाटर आपको लेना है और इसको अब मैंने यहाँ पीस लिया है। तो ये देखिए एकदम बारीक पीसा है और इसका कलर देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आ चुका है। तो यहाँ पे ये तैयार है पीस के, इसको साइड में रखते हैं और चढ़ाते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ पे मैं चढ़ाई हूँ दो बड़े चम्मच यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ऑयल और यहाँ पे इसको गर्म करने के बाद यहाँ एक बड़ा चम्मच लहसुन डाल देंगे जिसको मैंने बारीक काटा हुआ है। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा भून लेना है। फ्लेम को मैंने मीडियम पे रखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए मैंने लहसुन को अच्छे से भून लिया है। अब इसके साथ में हाफ चम्मच डाल रही हूँ अदरक का पेस्ट। आप अदरक को बारीक करके या कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, मेरे घर में ऐसे पसंद नहीं करते हैं तो मैंने यहाँ पे पेस्ट बना के डाला है। अब यहाँ पे देखिए ये भी भुन चुका है। अब जो हमने पेस्ट तैयार किया था मिर्ची और टमाटर का, वो सारा पेस्ट इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा पानी मिला के भी डालेंगे ताकि जो जार में है वो भी निकल जाए। पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। बहुत जल्दी ये chutney बनके तैयार होती है। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स करना है और chutney को अच्छे से हम यहाँ पे भुनेंगे। अब थोड़ा सा पानी यहाँ पे डाल देते हैं और अच्छे से इसको भुनना है। मुश्किल से पाँच से सात मिनट लगेगा और chutney बनके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ मैंने अच्छे से पहले इसको मिक्स कर लिया है और बॉईल भी आना शुरू हो गया इसमें। नमक डाल देंगे इसमें स्वाद के अनुसार। इसी के साथ हाफ चम्मच डाल देंगे चीनी ताकि बैलेंस हो जाए यहाँ पे तीखापन और नमक कापन। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे देखिए इसको पका लेना है जब तक चीनी अच्छे से मिक्स ना हो जाए। यहाँ पे मैंने इसको पका लिया है अच्छे से। ये देखिए तेल छोड़ रहा है यहाँ पे हमारा जो ये मिक्सचर है।
अच्छे से मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ चम्मच डाल रही हूँ गरम मसाला का पाउडर। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हमें लास्ट में ही डालना है। और अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा और पका लेंगे बस एक या दो सेकंड के लिए। ये देखिए अच्छे से मसाला मिक्स हो जाना चाहिए इसमें। अब इसमें डाल रही हूँ मैं हाफ़ लेमन जूस डाल रही हूँ, आप एक पूरा भी लेमन जूस डाल सकते हैं। तो बस यहाँ पे अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है ताकि जो तीखापन है वो बैलेंस हो जाए अच्छे तरीके से। चटनी यहाँ पे बनके तैयार है, देखिए कितना बढ़िया कलर आ चुका है। इसको मैं बंद कर देती हूँ और सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने onion bonda और चटनी सर्व कर ली है। ये देखिए अंदर से इसका टेक्सचर दिखाती हूँ, बाहर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी है क्योंकि इसमें हमने चावल का आटा मिलाया है। तो यहाँ पे अब देखिए अंदर से देखिए प्याज कितना अच्छे तरीके से भरा हुआ है इसमें। चटनी के साथ खाइए इसको, बहुत बढ़िया लगती है, तीखी चटनी है, चटाकेदार चटनी है। अगर रेसिपी आपको अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में मेरे को आप ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी, और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें क्योंकि आपका लाइक हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मोटिवेशन होता है। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.